हमारे बीच में मुंबई से आए वे हैं बाई सुनिल सैनी जी एक बार उनका भी जोड़दार करतर धनिचे सबकी और से बहुत बहुत अभिरंदन है और ये भाई सुनिल सेनी जी को भेजा है हमारे भाई शनी देवल दिये ने आशिरवाद लेने के लिए मैंने कल ट्वीट किया था पहरी बार किसी पिक्चर के बारे में और हमारी इच्छा कि मुल्यों पर आदर्शों पर आधारित राष्ट भक्ति पर आधारित भारतिये परमपरों पर आधारित फिल्मों को प्रोथसाहन दिया जाए इसलिए घायल वान्स अगेन को हमने समर्थन दिया और मैं एक बात बहुत प्रमानिकता के साथ कहना चाहता हूँ, बहुत से स्टार्स हैं, वो अपने अपने ढंक से काम कर रहे हैं, लेकिन शनी दियोले के ऐसा स्टार है, जो कभी शराब नहीं पीता है, कभी कोई अनयतिक आचन नहीं करता है, उसके लिए हमारी बहुत बहुत बधाईयां बहुत बहुत अभिनंदन हैं, वो खुद भी अशाश्वी हों, और उनकी गायल बन सागेन, ये पिक्चर भी खुब यसाश्वी हों, और उसमें उन्होंने सत्यकाम की भूमिका में सच्चाई के लिए लड़ने का जो संघर्ष किया है, और समाज को एक परिश दिया है, कि हमें किसी भी किमत पर सच्चाई के मार्ग से नहीं हटना, एक ऐसी पिक्चर है जिसको परिवार के साथ देख सकते नहीं, तो हमारे जैसे लोग तो हमेशा पिक्चरों का विरोध करते हैं, और हमने समर्थन किया है, तो उसके पीछे एक सच्चाई है, एक आदर्श है, एक मुल्य है, एक बात उची देश भक्ती की और बहुत उची चरित्र की एक भूमी का जो है वो शनी दियोल जेनिल भाई है, तो इसके लिए हम सब के और से एक बार घायल वांस अगेन के लिए बहुत बहुत बधाई बहुत बहुत उनको शुक्ताम नाएं और जो भी लोग इस पिक्चर में थोड़ी भी रूची रखते हैं, वो जरूर इसको देखें और औरों को भी प्रेरित करें, जिससे के हम अच्छे सिनेमा को अच्छे पिक्चरों को प्रोचसान दे सकें